राजस्थान के मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा मंगलवार को उदयपुर के दौरे पर रहे, जहां उन्होंने विकसित भारत संकल्प यात्रा में शामिल होकर लाभार्थियों से संवाद किया, साथ ही लोगों को संबोधित भी किया। सीएम के इस प्रयास में उनके साथ मंत्री बाबूलाल खराड़ी सहित स्थानीय विधायक और भाजपा नेता भी शामिल रहे। लेकिन इस प्रोग्राम में राजस्थान के मंत्री बाबूलाल खराड़ी ने एक ऐसा बयान दिया जो अब सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। बाबूलाल खराड़ी ने लोगों को संबोधित करते हुए कहा कि आप खूब बच्चे पैदा करो, प्रधानमंत्री जी उनके लिए छत बनाएंगे। ये कहना है राजस्थान के मंत्री का। मंगलवार को जैसे ही राजस्थान के मंत्री ने ये बात कही, वहां मौजूद लोगों ने तालियों की बरसात कर दी। ये प्रोग्राम उदयपुर शहर के पास नई गांव के राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय में था, जहां विकसित भारत संकल्प यात्रा के शिविर में सीएम भजन लाल शर्मा के साथ प्रदेश के जनजाति मंत्री बाबूलाल खराड़ी और बीजेपी विधायक फूल सिंह मीणा भी थे। बाबूलाल खराड़ी उदयपुर जिले के jhadol विधानसभा विधायक हैं। जनजाति मंत्री बाबूलाल खराड़ी ने पूर्ववर्ती कांग्रेस सरकार को आड़े हाथों लिया। उन्होंने कांग्रेस सरकार पर पेपर लीक, महिला सुरक्षा और भ्रष्टाचार सहित कई मुद्दों को लेकर गंभीर आरोप लगाए। कैबिनेट मंत्री खराड़ी ने केंद्र सरकार द्वारा चलाई जा रही योजनाओं की तारीफ करते हुए अधिक से अधिक पात्र लोगों को इसका लाभ उठाने की अपील की है। इसके बाद बाबूलाल खराड़ी ने उज्ज्वला योजना का जिक्र करते हुए सरकार बनते ही साढ़े चार सौ रुपए में गैस सिलेंडर मिल रहा है, ऐसा कहा। बच्चे खूब पैदा करो, पीएम बना देंगे आपका घर। उज्ज्वला योजना और बीपीएल परिवारों को 450 रुपए में मिलने वाले सिलेंडर को लेकर मंत्री बाबूलाल खराड़ी ने जनता से पूछा कि अभी भी महंगा है क्या और सस्ता करना है क्या? हालांकि ठीक इसके बाद उन्होंने कहा कि अभी दूसरा काम भी करने हैं, सड़क बिजली व्यवस्था भी करनी है, इसलिए फ्री में नहीं दे सकते। इस दौरान बाबूलाल खराड़ी ने कहा, दोस्तों, हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री का सपना है कि कोई भूखा ना सोए, कोई बिना छत का नहीं रहे। आप तो खूब बच्चे पैदा करो, प्रधानमंत्री आपका मकान बना देंगे, फिर तकलीफ नहीं होनी चाहिए, है ना? आप जानते हो कि हिंदुस्तान का प्रधानमंत्री देश को आगे बढ़ाना चाहता है।